प्रिष्ट संख्या चववन अंतर की घुमरती वेदना को आँखों की राह बाहर निकाल देने पर मनुष्य जो भी निश्चे करता है वे भावुक खशनों की अप्येक्षा अधिक विवेक पूर्ण होते हैं दाज्जिव शेखर जोशी जन्म सन 1932 अल्मोडा उत्राखंड प्रमुख रचनाए कोसी का घटवार साथ के लोग दाज्जिव हल्वाह नौरंगी बीमार है कहानी संग्रह एक पेड की याद शब्द चित्र संग्रह सम्मान पहल सम्मान पिछली सदी का छटवा दशक हिंदी कहानी के लिए युगान्त कारी समय था एक साथ कई युग कहानीकारों ने अब तक चली आती कहानियों के रंग धंग से अलग तरह की कहानियां लिखनी शुरू कर दी और देखते ही देखते कहानी की विधा साहित्य जगत के केंदर में आखडी हुई उस पूरे उठान को नाम दिया गया नई कहानी आंदोलन इस आंदोलन के बीच उभरी हुई प्रतिभाव में शेखर जोशी का स्थान अन्यतम है उनकी कहानिया नई कहानी आंदोरन के प्रगतिशील पक्ष का प्रतिनिधित्व करती हैं समाज के मेहनतकश और सुविधा हीन तबका उनकी कहानियों में जगह पाता है नहायत सहज एवं आडम बरहीन भाशा शैली में वे सामाजिक यथार्थ के बारीक नुक्तों को पकड़ते और प्रस्तुत करते हैं उनके रचना संसार से गुजरते हुए समकालीन जन जीवन की बहुविध विडम बनाओं को महसूस किया जा सकता है ऐसा करने में उनकी प्रगती शील, जीवन द्रिश्टी और यथार्थ बोध का बड़ा योगदान रहा है प्रिश्ट संख्या पच्पन शेखर जी की कहानिया विभिन भारतिय भाषाओं के अतिरिक्त अंग्रेजी, पॉलिश और रूसी में भी अनूदित हो चुकी है उनकी प्रसिध कहानी दाजी उपर चिल्डरन्स फिल्म सोसाइटी द्वारब फिल्म का निर्माण भी हुआ है समाज के जातिगत विभाजन पर कई कोणों से टिपणी करने वाली यह कहानी इस बात का उदाहरण है कि शेखर जोशी के लेखन में अर्थ की गहराई का दिखावा और बड़बोलापन जितना ही कम है वास्त्विक अर्थ गांभीर ये उतना ही अधिक लेखक की किसी मुखर टिपणी के बगएर ही पूरे पाट से गुजरते हुए हम यह देख पाते हैं कि एक मेधावी किन्तो निर्धन ब्रामन युवक मोहन किन परिस्थितियों के चलते उस मनोदशा तक पहुंचता है जहां उसके लिए जातिय अभिमान बेमानी हो जाता ह सामाजी क्विधी निशेदों को ध्यान में रख कर वह धनराम लोहार के ओफर पर बैठता ही नहीं उसके काम में भी अपनी कुशलता दिखाता है मोहन का व्यक्तित तो जाती गत आधार पर निर्मित जूठे भाईचारे की जगा मेहनत कशों के सच्चे भाईचारे के प्रस्तावना करता प्रतीत होता है मानो लोहा गल कर एक नया आकार ले रहा हो